सिक्किम विश्विदाले में दो चात्रों के निलंबन के बाद से महोल गर्माया हुआ है। सिक्किम उनिवर्सिटी स्ट्टियेन्स एसोसियेशन के नेत्रेतों में विश्विजब्दाले के चात्र चात्राओं सो ने एक बार फ़ेर इनिवर्सिटी के आडिमिष्ट्रेटीब ब्लॉक के बाहर प्रदसन किया। बुनिआदरी शुबदाओं के मागं में 10 माई को चात्रों के प्रदाशन के बाद इन दोनों चात्रों को अनिश्यतकाल के लिए निलबित किया गया था। सिक्किम इनिवर्सिटी स्टुडेंट्स एसोसियेशन ने लिलम्मन का ओन ओफिसियल नोटिस दिये जाने पर असंतोस जाहिर की है। वहीं 15 माई को अनुशासनात्मक कमीटी का अगठन किया गया। कमीटी ने आज बैठक की जिसका सिक्किम इनिवर्सिटी स्टुएंट्स एसोसियेशन ने भाइसकार करते हुए फिर परदाशन शुरू कर दिया। वहीं 15 म जुएंट्स पहा काौर्स कि छिक है। 10th of May 2023 YouTubers after that, our basic needs were fulfilled on the day itself but after that incident to the protests. Two of our students, Devaraj Sethri and Akhand Prathapa Singh were suspended after the incident. So today morning we received an announcement through the administration अपनोरी नहां नहां को पांड परोग्वार बीत अञि can रहन मैं dialogue जो परी कि अपन चैढ एक थिब्स परिते रिट आए प्र evitar जो नेक मैंनाorm रहुड रहन रहाँ तिन राषणusa पूरा सुर्टाइं स।र्ट। ं a guilty by 2-rlevant administration is towards our demand because we have placed our demands basic needs asking football is asking for basic needs that is totally for the students and having the students have been demanding since the since the very beginning that we have been demanding for the basic needs of प्रकास साथिकारी हम से जूड रहे हैं प्रकास सिक्कीम अभीस्ट विद्याले में चात्रों का प्रदर्शन जारी है अब तक जो उनिवर्सिटी प्रसासन है उसके तरफ से क्या कदम उठाये गए हैं से क्या तरफ से जूड प्रदर्शन जाए हैं तो आज ब्रेंडाउन की आए तो आज इस बिधानले के अ कुभी नहीं है। प्रदर्सन बार बार चात्र कर रहे हैं इनकी दो मांगे हैं ये तो बुनियादी सुविधाओं की ये मांग कर रहे हैं दूसरी मांग ये है कि दो चात्र जो सस्पेंड किए गये हैं निलम्बित किए गये हैं उन्हें फिर से दुबारा उन्हें बुलाय जाये वापस तो इस पर क्या करवाई इंवर्सिटी जो बिस्पिदाल प्रबंदा ने वो कर रहा है अजिए आज उनिवर्सिटी आज बन है उन लोगों ने जो दफ्तरी का अंजलन था उसमें इस्टुडेंट ने नंचिछिटिंग इस्टा को मिस्पीएव किया इसा उन लोगों का भी आरोपी तो उनिवर्सिटी का प्रशासन में आज प्रशासन ने ब्लोग बन करके रहा है तो आज उनिवर्सिटी के कोई भी लोगों प्रशासन नहीं है तो क्या चात्रों का ये अंदोलन ये प्रशासन इसी तरह से जारी रहेगा चात्रों के प्रतिनेदियों ने क्या कहा है अब बारिस हो रहा है बारिस है दिखिके भी ओलोगों कोई भी लोग उपस्तित हैं